तो स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे न्यू वीडियो में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने Game Crash की जो प्रॉब्लम है उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो। लेकिन इसको समझ लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका Game Crash क्या होता है। तो आप जब मोडिंग करते हो गाइस तो बेसिक मोडिंग करना आपको आना चाहिए। अगर नहीं करनी आती है तो मैंने उस पर प्रॉपरली वीडियो बनाया हुआ है, 16 से 17 मिनट का वो वीडियो है। बट आप उसको अगर एक बार देखकर वो मोडिंग करते हो तो गारंटी मैं देता हूँ आपका कोई भी एरर नहीं आएगा और साथ ही साथ में आपका गेम बिल्कुल भी क्रैश नहीं होने वाला है। तो फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना, आपको वो वीडियो मिल जाएगी और जाकर देख लेना। एंड अगर मोडिंग कर रखी है तो गाइस आपकी मोडिंग अच्छी है, लेकिन उसके बाद भी आपको क्रैश फेस करना पड़ रहा है, बट कोई बात नहीं, उसके बाद भी मैं आपको बता दूंगा आपका गेम जो है क्रैश क्यों हो रहा है। सो गाइस अगर आपने कोई भी मोडिंग नहीं की हुई है तब आपका Game Crash हो रहा है, तो इस कंडीशन में क्या करना है, आपको रिपोर्ट करनी है रॉकस्टार को। वो आपके गेम की मतलब कि वो ऑफिशियल एरर है, कोई मतलब कि आपके गेम का ही एरर है जो कि उसकी वजह से क्रैश हो रहा है, तो आपको उसमें रिपोर्ट करनी है अगर आपका बिना मोडिंग के क्रैश हो रहा है। अगर मोडिंग के साथ आपका क्रैश हो रहा है तो इस वीडियो में बने रहिए, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। और thank you so much guys, आपने मुझे मैसेज किए एंड जल्दी ठीक हो जाओ का भाई सब बहुत ज़्यादा दुआएं आपने दी and love you so much जिन जिन ने दुआ दी and love you so much guys. मतलब लव you बोलना भी बहुत ज़्यादा छोटा है, आपने इतना ज़्यादा सपोर्ट किया मुझे। एंड मैं भले ही छोटा यूट्यूबर हूँ भाई, बट ये जो मोमेंट होते हैं ना वो दिल पे लगते हैं सीधे। चलो अभी मैं आपको बता देता हूँ गाइस, इस वीडियो को प्रॉपरली देख लेना और सीख लेना कि आपका गेम जो है वो क्रैश क्यों हो रहा है। एंड सबसे पहले आपका मोडिंग जो है ना गाइस वो प्रॉपरली होना चाहिए। आप गलत मोडिंग करोगे तो आपको एरर देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ में क्रैश भी देखने को मिलेगा। लेकिन अब जो Game Crash हो रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ गाइस क्यों हो रहा है, क्योंकि अभी अभी एक अपडेट आया था, उसमें MP files जो है DLC pack की MP files जो है बहुत ज़्यादा अपडेट हो चुकी है। एंड उसके बाद हमारा मोड्स फोल्डर जो है वो अपडेट नहीं हुआ है, जिसके कारण से क्रैश हो रहा है गेम। तो मैंने तो शायद कर लिया था गाइस, एंड आज भी मैंने इस वीडियो में किया है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। तो गाइस चलिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना जो फोल्डर है GTA 5 का मेन फोल्डर उसको ओपन कर लेना है। एंड राइट साइड में मैंने एक फोल्डर क्रिएट कर लिया है जिसमें मैंने लिखा हुआ है मोडिंग बैकअप। तो गाइस आपको भी ऐसे मोडिंग बैकअप का एक फोल्डर बना लेना है, उसमें आपको मोड्स का और स्क्रिप्ट का फोल्डर जो है वो दोनों का बैकअप रख लेना है। तो गाइस इन दोनों का बैकअप रखने के बाद आपको क्या करना है, अब ये जो दोनों फोल्डर है गाइस इन दोनों को आपको डिलीट कर देना है, क्योंकि अब हमने इसका बैकअप रख लिया है। तो अब आपको मोड्स का जो फोल्डर है गाइस उसको अपडेट करना है। अपडेट करने के लिए आपको क्रिएट करना है न्यू फोल्डर। न्यू फोल्डर पे जाके मोड्स का फोल्डर बना लेना है। एंड मोड्स का फोल्डर बनाने के बाद अपडेट और x64 दोनों फोल्डर को सिलेक्ट करके इसके अंदर पेस्ट कर देना है। तो कुछ समय लगेगा गाइस आपको पेस्ट होने में, तो यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा। एंड मैं स्पीड इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि ये जल्दी से हो जाए। तो ये होने के बाद गाइस आपका मोड्स का फोल्डर जो है वो फुल्ली अपडेट हो चुका है। लेकिन अभी मेरे आपको बता देता हूँ जो कि update.rpf वाली फाइल के बिना भी जो फाइल्स हैं ये वाली आपको कर लेनी है इसके अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप। तो सिंपली ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद गाइस सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि ये जो DLC pack है ना गाइस, इसके अंदर अब आपकी जो अपडेट वाले DLC pack है वो वाले फोल्डर इसके अंदर मौजूद है, जो आपके लिए कोई भी काम के नहीं है, इनको सबको डिलीट कर दो क्योंकि आपके अपडेट के फोल्डर में मौजूद है। चलो मैं दिखा देता हूँ। तो गाइज ये देखो अपडेट फोल्डर एंड इसके अंदर जाके हम DLC pack में देखेंगे तो ये सब मौजूद है। तो हमें इसकी आवश्यकता नहीं है, ये हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है गेम के फोल्डर में, तो हम मोड्स के फोल्डर में इसे नहीं रखने वाले हैं। तो गाइज ये हो गया सिंपली हमारा सोल्यूशन। अब हमारा मोड्स का फोल्डर है जो कि अपडेट हो चुका है फुल्ली। एंड अभी आपको करना क्या है गाइज, जो आपने मोड्स के फोल्डर का बैकअप बनाया है उसकी जो DLC pack है वो इस DLC packs में आके आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देनी है सबकी सब जो आपने बैकअप रखा था। तो गाइस ये मैंने कर लिया सबका सब। एंड यहाँ पे एक और फोल्डर क्रिएट करना है जो कि स्क्रिप्ट्स का फोल्डर। एंड स्क्रिप्ट्स के फोल्डर आपको न्यू पे जाके कर लेना है। बनाने के बाद आपको जो स्क्रिप्ट्स का फोल्डर हमने बैकअप में रखा था ना गाइस, उसको जाके जितनी भी उसके अंदर स्क्रिप्ट्स है सबकी सब सेलेक्ट करके वापस से स्क्रिप्ट्स फोल्डर में डाल दीजिए। तो आज की डेट में हमने दोनों फोल्डरों को कर दिया है फुली अपडेट। अभी काम नहीं हुआ है गाइस, अभी बहुत ज़्यादा काम आपका बाकी है, तो यहाँ से वीडियो को ध्यान से देखना और सुन भी लेना ध्यान से। तो अब आपको करना क्या है गाइस, ये जो आपने मोड्स के अंदर जाके जो DLC pack है ना गाइस, इन सब की DLC list भी क्रिएट करनी है। अगर आपने बैकअप रखा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, मैं रखना भूल गया गाइस। आपको क्या करना है, मोड्स का फोल्डर डिलीट करने से पहले DLC list जो है वो बैकअप में रख लेनी है। बट नहीं भी रखते हो तो आपको करना क्या है, जो जो फोल्डर है उसकी DLC list बना लेनी है। तो फटाफट से मैं DLC list बना लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी ये DLC list बना लेता हूँ। सारे जितने भी मेरे मोड्स के फोल्डर सबकी DLC list बना लूँगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10 से 15 मिनट लगने वाले हैं। और ये आपके लिए कोई ज़्यादा कीमती टाइम नहीं है, आप इतनी मेहनत कर रहे हो। आपको वापस अगर आप गेम डाउनलोड करोगे गाइस उसमें शायद से मुझे लग रहा है कि 1-2 घंटा या फिर 3 घंटा भी लग सकता है, लेकिन ये 15 मिनट आपके लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। तो मैं ये कहूँगा कि गाइस आप DLC list की कोई बैकअप मत रखो, भले ही आप DLC packs के को देख के उसकी DLC list बना लो, जो कि बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। तो आपको पता रहेगा कि आपने क्या DLC बनाई है और क्या आपका DLC pack में था। तो फालतू की चीज़ें आपको पता भी नहीं रहेगा कि यार मेरी ये चीज़ मिस हो गई, तो वो वाला सीन नहीं रहेगा। तो देख देख के एक एक का फोल्डर बना लेना। तो ये बनने के बाद गाइज आपको करना क्या है, अभी आपको लगेगा एक Gameconfig फाइल। तो ये आप देख रहे हो गाइज, हमने update.rpf का फाइल जो अपडेट किया था, ये वाला Gameconfig फाइल जो है वो अपडेट हो चुका है। लेकिन अब आपको करना क्या है, आपको एक आपको एक Gameconfig फाइल डाउनलोड करना है, जो कि ये वाला है, जो कि 2802 वाला ही वर्जन है, बट ये वर्क करेगा आपका 2845 में भी, कोई डरने की बात नहीं गाइज, आपके सामने सारा काम करने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है एंड इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसके अंदर आ जाना है एंड यहाँ पे आपको दिखेगा गाइज लेस वाला भी और मोर वाला, तो मोर वाले में जाना है और सबसे नीचे ये स्टॉक वाला है जो गाइज, इस पे जाके आपको ये वाला Gameconfig फाइल यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। एक दो बार ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है गाइज, कभी कभी नहीं होता है तो भी हो जाएगा आपका। अब ये होने के बाद आपका गाइज गेम जो है वो बिल्कुल मक्खन जैसे चलने वाला है। चलो अब हम GTA 5 को ओपन करके देखते हैं कि हमारा गेम जो है वो चलने वाला है या फिर नहीं।
तो गाइस यहाँ पे अपना गेम जब तक ओपन होता है तो तब तक आप इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दो और कमेंट बॉक्स में आप बताना आपको जो भी चीज़ समझ में नहीं आती है तो मैं आपके कमेंट चेक करके आपकी जो भी चीज़ें होंगी वो पढ़कर समझ पाऊँगा कि आपको एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम आ रही है। और भी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो गाइस इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो एंड इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। गाइस अभी मैं एक्टिव हो जाऊँगा एंड मैं अभी पार्ट्स भी बनाने वाला हूँ क्योंकि गाइस मैं बीमार हो गया था एंड नहीं कर पाया वो चीज़ें। अभी देखो गाइस हमारा गेम जो ऑन हो गया है। अब हम देखते हैं मोडिंग मतलब कि हमारे मोड्स काम कर रहे हैं या फिर नहीं। F8 press करते हैं, मेनू ट्रेनर ओपन हो जाता है। तो हम यहाँ पे कार को स्पॉन कर लेते हैं। ऑलराइट गाइस, तो स्पॉन भी हो चुकी है। अब मैं इस कार को चलाऊंगा तो ये कार चलेगी और मैं जितनी देर चलाऊंगा उतनी देर चलेगी एंड बिल्कुल भी Game Crash नहीं होगा। ऐसा भी नहीं होगा कि गाइस आपने थोड़ी दूर तक आपने कार चलाई एंड Game Crash होगा, बिल्कुल नहीं होने वाला है क्योंकि आपने जो मोडिंग की है एंड आपने जो अपडेट कर लिया मोड्स फोल्डर को, इसके बाद आपका कुछ भी इशू नहीं आने वाला है अगर आप एग्जैक्टली ऐसे ही करते हो तो। अगर आपका फिर भी कोई भी छोटा मोटा इशू आता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता देना, मैं आपका प्रॉपरली सॉल्यूशन दूंगा। तो बस यार आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you all with. अपना ख्याल रखना, अपनी फैमिली का ख्याल रखना।
मैं एक्टर का लड़का नहीं आयला, मैं बस्ती से, मेरे को बोलते बस्ती का हस्ती।